करीब 15 गंटे बाद हमें उतार दिया गाया और हमसे का रहा है ताकि कल आपकी सचवालने में मीटिंग हो जाएगी मीटिंग के परणाम सकारात मुठ थे लेकिन आप यहां आकर तीम तारीक को जो मीटिंग होई उसका परणाम बिलकुल जीरो है और यहां से आगए जो हमारा तीम सबहतर के साथ योगा जो कड़ब होगा वो बिलकुल खतरनाक होगा रातमगाती होगा जिसकी जिम्मेदारी सा जिम्मेदार नहीं होगा और हम जल्दी कल हो सकता है कोई ना कोई एक्सिन ले ले या तो हमारी जल्द से जल्द फतकार सुन ले अन्था परणाम गयद खतरनाक होगा आज MBC वरके तीन सो बैस्तर दोजा थारोला जीट का मेटर है उनके लड़के खटे हुई है क्योंकि इ इसमें हमारे जितने ही मुद्धें सब को सोट आउट करने की बात हुई थी जबकि आज तीन तारीक है हम यह बेट्या है हमारे समाज की निता भी जैकोल नहीं है अभी तक हमें वारता के कोई निम्हां कर नहीं है हमारी मांग आज की नहीं है 2018 वाली वर्टी की 2019 समझता है आज डाए साल होगी ती जिसका साथ दिन का टैम दिया गया था हाई पावर कमीटी ने अभी तक साथ दिन में कोई रिपोर्ट नी चौंपी है हम जब इसली बार 28 तारीक को सरकार के नमादे उसे में लेते उन्होंने अमेर तीन तारीक तक का हाई पावर कमीटी से आसवास ना दिये ना ही मुद्धे को लेकर सम्भी दंचील है हम सरकार के साब और खरे सब्दों में कह देने चाहते हैं कि आने वाले चुनाव में अगर MBC समाज का वोट कहीं ना करें दो चाहिए तो इन तीन सो बैतर युवां को युक्ती का जो यह देने का काम है वो कॉंग्रेस सरकार अगर करती है MBC कर युवां बढ़ चरकर कॉंग्रेस सरकार को बोट करेगा अन्ता वही परणाम होंगे जो बाकी सरकारों के साथ होते हैं हम रीट वर्थी 2018 की जो तीन सो बतर मांगे हैं तीन सो बतर न्युक्ती जो 2019 सेट की हुई है उनको लेकर जो लाश चताइस तारीक को MBC समाज के युवा बयाना में टंक्ती पे चड़ेते फिर सरकार CMO से कोल जाने के बाद में परसासन ने उनको उतारा और समदा इस की कि आपकी मांगों पर कारवाई होगी और उसके बाद जो है उनको न्युक्ती दी जाएगी आगे जो भी प्रोसेस होगा लेकिन आज तीन तारीक हो गई कोई भी आज मिटिंग के अभी तो सुचना मिले नहीं है यह सरकार और यह सुन ले वहीं कि अभी तक हम जो युवा पिछले चार साड़े-चार सालों से इस इंतजार में ह हमें नोतियां मिलेगी और आपने 27 तारीक को टंकी से उतरवा गया लेकिन यह युवा यह समाज रुकने वारा नहीं है यह टंकी वहीं पर हैं यह पठ्रियां वहीं पर भी हैं हम वापस जा सकते हैं सरकार सुन ले और इन बच्चों को नूटी दे दो आज हमारे तीन अक् से और आगे जो भी कदम उठाएंगे यह इनकी साब साब सरकार की जिम्मेदारी होगी